ले दी वाद रहा हाहाहा पता आ गया तुम लोगों का फटर शुरू हो गया ना अब तुम लोगों के यह हांसी टिटोली हो जाए ना तू बताना हम फिर काम की बात करेंगे शुक्रू जब हमने चोर नी के जूतेयों से उतार के दिये उसमें ना जाने पर भी लगी हुए थी पर? नहीं कैसे? लेकिन महाँ पर एक नहीं कई राज और हमारी पहिली का जवाब सब छुपा है अगर हमें यादो की विराज तक पहुंचना है मैं महाँ फिर जाना होगा अरे लेकिन अभी अभी तो आप जफर से जान बचा के भागे है वापस जाना जूरुरी है क्या? मैं जफर की फिक्र नहीं है फिक्र है तो इस चोरनी की हमारा रास्ता काटे बेना तो जंगली बिल्ली का दिन नहीं पुरा होता है वह महाँ फिर से पहुच जाएगी उसके क्या करें? जिनों के दादा जान की किताब से कोई और नुष्का आजमा लीजिए उस एतर के नाकामियाभी के बाद हमें तो उस किताब पर बिल्कुल भरोसा नहीं है माफिया आका, दादा जान की तरफ से दरसल दादा जान के किताब के नुष्के तो काम नहीं आए लेकिन उनके उते जान का नुश्का भरूर काम करेगा अच्छा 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 क्या तरकी बताई मुझे भी बताईए लोटे तुम जफर का ख्याल रखो आखा और आखा की परिशारियों का ख्याल लखने के लिए मैं हूँ लोटे मुझे ख़ड कोई हूर परी धोड़ी है कि उसकी कहानी किताब में लिखी होएंगी उसके बारे में जो कुछ तू अब उनको बोली थी अब उनने वापस तेरे को पूरा बोल डाले भीडू तो फिर मुझे कुछ याद क्यों नहीं बुरा मत मानना चटरपटर मुझे तुम पर यकीन है पर बार-बार याददास जाने की वज़े से मैं खुद पर यकीन खो बैठी हूं मुझे कौन है उसका सच क्या है वो है भी या नहीं मैं एक बार फिर से बता लगाना चाहती हूं खुद पर यकीन करना चाहती हूं अगा मुझे लो दिरे भी आपका मुझे के बारे में चाह रहेते हैं जीनू आज मुझे मेले मेने वाला है वो दाम के पास मेले में हाँ बंजारों की बसनी है ना उनके मेले में अपने नए गुलान धूमने यहाँ, लेकिन सुनो, यह बात चोरनी तक नहीं पहुंचनी चाहिए, कुछ भी हो जाए राधीन के बच्चे, हाँ, हाँ, नहीं पहुंचे, लेकिन हम तो अस मेले में नहीं जाएंगे ना नहीं, नहीं, वो बहुत कतरनाक जगा है, लेकिन यह बात अगर उस चोरनी और उसकी तोती को पता चल गया ना, तो वो उस सरूर जाएंगे इसका मतब अब हम क्या करेंगे, चुप रहेंगे, चुप रहेंगे, और ये बात किसी तक नहीं पहुशनी चाहिए, किसी भी तक नहीं, आओ तो ये बात है, निकम्मे शहजादे के पास मुच्चड की सारी खूफिया खबरे रहती है और आप अब उनके पास भी इससे ये बात साबित हो गई है, कि मुच्चड एक बहुत ही बुरा इंसान है पर उसके बारे में सब पता लगाने के बाद भी, सब कुछ भूल कैसे गई मेरे समझ के अभी विवार खेर आज पकड़ेंगे हैं मुच्चड को आज तू खला सोएंगा मुच्चड तरकीप काम कर गई, शबाज जिनू पर इस चकर में चोरनी फिर मुच्चड की पीछे पड़ गई है कोई बाद नहीं, कोई बाद नहीं, इस पर चोरनी हमसे दूर रहेगी तब ही हम अपने मकसद में काम्याब होंगे, शादो की परहात है चलो वो अलमारी यही थी, शी कैसे हो सकता है अलमारी यही पर थी, यही पर थी वो बड़ी अलमारी थी, यही पर थी वो बड़ी अलमारी थी वो बहुत बड़ी अलमारी थी वो, इसे कैसे मुम्पिन हो सकता है, वो का गया भोगी यही पर तो थी आपको पक्का यकीन है कि आपने वो अलमारी यही देखी थी हां हां पक्ता हमने कल वो बड़ी सालमारी यही थे की थी बर शाम को तो यही था जिक कैसे मुम्किन है अलमारी आपको शाम को दिखी थी हां गुटी के जिन्ट शाम के जुंद हलके में दिखी थी हां शाम के ना अंदर है, ना बार है, ना दिन में है, ना रात में है यानि कि वो अलमारी शाप के दुन्दल्टें पे तिखी के आराम से, आराम से, छोड़े अभी पूरी पहेली सुलिजाना पागी है अम्मी कहती, पहाडी की चोटी तक छोटे-छोटे कदम बढ़ा कर ही पुछा जाता है, इरादा पक्ता और कोशिस अच्छी होनी चाहिए पस, आपकी उपर वाला सब देख लेता है, है ना जिनू? हाँ हाँ भाई, जरूर, इंशालला हम जरूर पहाड की चोटी पे बहुचेंगे, और अम्मी के हाथ दबराशनी पोर्मा एक पतीली में रखे खाएंगे, हाँ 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 या अल्ला, इनकी एक वाईस जल्दी पूरी करना हो, हमें शाम के इंतिजार करना होगा क्योंकि अगर वो अल्मारी शाम के दुन्दलगे में फिर से नदर आती है, तो अम्मी की याद ताश भी पहुच चल्द होटाएगी और चोड़नी का क्या, हम इपने मकसद के चकर में उस बिज़ारी का वक जाया कर रहे हैं ठाका, कुछ परिशाने हैं? चोड़नी, हम खामा खाव से घुमा रहे हैं शेहजादे, बड़े मियां क्या गया है कि मौबबत की पहली सीड़ी फिक्र होती है ऐसे, फिक्र तो हो गया गोड़ी के जिन, कहीं लेक्चड़ी, फिर से केसी मुसी बतना पस जाया और फिर से गुस्ताना करें पिन तो एक पिन तो एक इकनी बड़ी अल्मारी मेरे आका जैसा कोई नहीं, मैं जानता हूँ, अब वो अम्मी और पूरे बगदाद को जफर नाम के जहरी के साम से आजादी तिला के इपानेगे पुस्ता तो मुझे इतना आ रहे ना कि अगर पूर निकमा शहजादा मेरे सामने होता तो कहा तक कि मुच्ण मेले में होगा, दो घंटे हो गए, नहीं मुच्ण मेरा बच्चा है तू, यस्मीन चटरफट, कुछ पता चला? बज्जारों की बस्ती भी इधर इच है, और मेला भी इधर इच लगता है बिडू तो अभी सब का आँग है? अख्का दुनिया का चटर लगाने को गए, दो महीने बाद लोटेंगे तब मिला लगेगा लेकिन अलादीन और जिनू बात कर रहे थे कि मक्खन मलाई को किसीने गलत बिलिद बोल दिया होगा कुछ तेरा मक्खन मलाई इतना सीधा नहीं है चटरफटर सच कुछ औरी है क्या सच? जो भी है, वो निकम्मा शहजादा खुद अपने मूझ से बताएगा और वो सच भी बताएगा और वो तुहां मुच्छ अपने बिल से बाहर भी आएगा मेरा मच्चा है तू सही खेल गए ना दिन में न रात में यानि शाम के धुंदलके में ना अंदर है ना पहार है यानि हमारा रास्ता इस अलमारी के बीच में से उता वाजाता है चलो कि अपने चलो यानि हुआ जो जो पाटा रास्ता फ्रींदेर में अंदर कुली क्या पारा हम क्योंकि अलमारी को भटा है आखाली चलो कोच है इसलिए भारा अलमारी अमका अंदर आने दाओ एइग तुब करें? के लाखा के जूमे पंदर, मैं पहुचो अल्भमार कि अंदर और जीकी, जीकी, जीकी जीकी, जीकी जीकी, जीकी? जीकी, में अंदर तो प्चा पाका अंदर कहें अकेले तुहीं पर मुश्किल हो गहीं तू क्या करें जेजादे पाका जेजादे पाका जेजादे पाका जेजादे येजादे ट्रवे पाता येजादे येजादे येजाद येजाद in क्या जा Nasılि येजाद क्या हो गया और हमारे मैमान नावाजी में कोई कम ही रह गई गया बताओ जहरेली कमी मैमान नावाजी में नहीं तेरी नियत में है जफर तब ही तो इतने बर्सों से मुझे अपने जादूी दारे से गिरी इस कुपा में कैस करके रखाए देखो ये तो सोच सोच की और नसरिये की बात है तुम्हें ऐसा लगता है कि हमने तुम्हें यहां कायद करके रखा है लेकिन हमारा ऐसा सोचना है कि हम वहारी ताकत के अदर्दान है अब देखो, ये आदी नागिन, आदी औरत और आने वाले कल के बारे में हमें बताने वाली सहरीली हमें कहां मिले के? मुझे सारी ताकत इस पाक आख से मिलती है और इस ताकत का फायता तुने बहुत उठाया, जफर मैंने आने वाले कल के बारे में बता के, कई बार तेरी मदद की है पैयार की मदद नहीं की जाती, जाल मत की जाती इतना गुरूर मत कर, जफर, मैं तेरी जादवी ताकत से लड़नी सकती पर तू भी तेरी तक्तिर से नहीं लड़ सकता एक ना एक दित तेरी तक्ति तुझे हराएगी ये तेरी जुटी शान, तेरी जान, ये सब छिल लेगी बोल लिया मिल गई तह सलिक चलो अब काम की बात करते हैं हम बहुत जल्द अपने मकसद तक पाँचने वाले काला चिराख काले जराख कराज पर छोटा है लेकिन काटे बहुत सारे समय जानना है कि इन काटों को विशाने वाला कहीं है हमारी बेन सहर तो नहीं खिलाद का मई हमने अलमारी तो बहुत देखिये हैं लेकिन इतनी बड़ी बड़ी ठंडी अलमारी पहली बड़ देख रहे हैं क्या वजाय है यहां पर अलमारी ठंड है यह तो खतम ही नहीं हो रहा है क्या करें आप तो तीन दर्वादे किस दर्वादे में जाये सुनों अन्धेरा हो रहा है आप तत्नी लोटे अप चातरी कुछी पलों में चान निकलाएगा अगर शहजादे तब तक बहार निकलाएगा तो अंदर ही फसे रहेंगे सफर में यह कैसा चातू किया है ना जिनों अंदर चापाया अपने आके उसका इरादा क्या है सम यह जानना है कि इन काटों को मिशाने वाला कहीं है हमारी पहन सहर तो नहीं सच पता मैं नहीं बताओगी मैं आने वाले कल के बारे में बता कि अभी टाकतों का और गलत इस्तमाल नहीं करनादी और अगर मैंने ऐसा किया तो मेरी जान को खत्रा हो सकता है जफर सही कह रही है क्योंकि अगर तुमने हमारे मदद की तो तुम्हारे जान को खत्रा हो सकता है और अगर उने हमारी मदद नहीं की तो ये आपके जो सांप हैं इन सांपों की जान को खत्रा हो सकता है हम इनके बिलों में आग लगातेंगे हमारे खलाफ जाकर अपनी मौत को प्ला रहा है इस मुने का दरवासा है एक जाती का और एक लगड़ी का इस बच गए, सोने का दरवाजा खोला तो शेटान मिला, पताने बाकी दरवाजों में क्या है, मदद कीजी अम्मी हमेशा याद रखना अला दे, हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती और सिंदगी ये सब दिकीमती रास्त सबसे मामूली चीजों में छुपे होते हैं और सिंदगी के सबसे कीमती रास्त सबसे मामूली चीजों में छुपे होते हैं आप में कभी घलत नहीं हो सकती और सिंदगी अज़ाएं अज़ाएं अब आमारी गायब और यहाँ अब आम क्याते रहेंगे अब आका बाहर के सिंदगे क्या हो आप मेशे के लिए अंतर बसके एक बाद इरादा शक्स तो उसकी शकल में गद्दार तेरे हास पास है अब आप आप अमयरे उसकी शकल देखने हैं शकल देखने हैं अब आप अब आप अब आप अब कर दो कर दो शाहिद यह वही जगा है जहां अम्मी की आताश मिलेगी